So hi everyone, this is Saurabh Thakur और आज हम कुछ डिफरेंट पढ़ने वाले हैं। बहुत टाइम से मैं Literary Theory and Criticism पे वीडियो बना रहा हूँ। फिलहाल फेमिनिज्म पे मैं एक लेक्चर सीरीज चली, लेकिन फिर मैंने बीच में सोचा कि क्यों ना कुछ डिफरेंट आपको आज पढ़ाया जाए। फेमिनिज्म मैं कंटिन्यू रखूंगा, लेकिन ये बीच में आपको आज मैं पढ़ाने जा रहा हूँ Epic Theatre. Epic Theatre क्योंकि हम UGC NET की तैयारी कर रहे हैं और उसके लिए सिर्फ लिटरेरी Criticism या थियरी इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी चीज़ें भी इंपॉर्टेंट है। तो Epic Theatre मैं समझता हूं कि इसमें से हो सकता है या एक क्वेश्चन आ सकता है और कभी भी आ सकता है। चलिए, तो Epic Theatre जो था एक हिसाब से थिएट्रिकल मूवमेंट थी। कब थी? ट्वेंटियथ सेंचुरी की स्टार्टिंग में और मिडल तक, मिडल तक चली ये। आप ये समझ लीजिए 1910 से लेकर फिफ्टीज सिक्सटीज तक, ठीक है। तो ये जर्मन, जर्मन थिएटर था ये, जो कि क्योंकि इसके जो राइटर्स हैं वो जर्मनी के थे, तो आप ये समझ लीजिए कि Epic Theatre was associated to Germany, ठीक है। और ये एसोसिएटेड, जैसा कि आपको नाम से ही लग रहा है थिएटर है, तो ये प्लेज से रिलेटेड होगा, ठीक है। तो अब जिसमें इसमें जो राइटर्स होंगे वो प्ले राइट्स होंगे, तो उसमें जो वो प्लेज लिखेंगे, जिस हिसाब से परफॉर्म होंगे, उससे रिलेटेड है ये Epic Theatre. अब हम समझते हैं कि एपिक वर्ड का क्या मतलब है। एपिक देखो, एक तो एपिक होता है जो कि पहले एरिस्टोटल के टाइम में या फिर उस टाइम पे लिखा जाता था, जैसे कि जिसमें बहुत लंबी लंबी स्टोरीज होती थी, वॉर होता था, लव होता था, हर एक चीज़ बहुत अच्छे लेवल की होती थी। लेकिन इसमें यहाँ एपिक से इसके कंटेंट का मतलब नहीं है। Epic Theatre मतलब कि जो भी प्ले परफॉर्म हो रहा है उसके कंटेंट से मतलब नहीं है, लेकिन उसके फॉर्म से मतलब है। इसमें फॉर्म और कंटेंट की बात होगी, फॉर्म एंड कंटेंट। देखो न्यू Criticism वाला कंसेप्ट यहाँ आ गया है ना, form and content, Russian formalism वाला कंसेप्ट और न्यू Criticism वाला कंसेप्ट, फॉर्म एंड कंटेंट, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या है कि कंटेंट का इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फॉर्म, ये जो फॉर्म है, टेक्निक्स जो है, इक्विपमेंट जो इसमें यूज होते थे जब ये Epic Theatre को प्ले किया जाता था, इन प्लेज को प्ले किया जाता था, तो इसमें जो फॉर्म, जो कि उसमें टेक्निक्स यूज होती थी, उन टेक्निक्स की वजह से इसका नाम पड़ा Epic Theatre, क्योंकि वो जो टेक्निक्स थी वो अपने आप में एपिक थी। वो क्या-क्या टेक्निक्स थी मैं अभी आपको बताऊंगा, लेकिन फॉर्म एंड कंटेंट आप समझ लीजिए। तो स्टार्टिंग में क्या था कि ये पॉलिटिकल ड्रामास थे, एक प्रकार से पॉलिटिकल ड्रामास थे ये। अब उस वक्त कुछ राइटर्स थे, कुछ प्रैक्टिशनर्स थे, थिएटर प्रैक्टिशनर्स थे, जिन्होंने क्या किया कि अपने प्लेस के माध्यम से पॉलिटिक, पॉलिस, पॉलिटिक्स के बारे में उन्होंने बताया। उसमें एक पर्टिकुलर आर्ग्यूमेंट होती थी, डॉक्यूमेंटेशन होती थी, इस टाइप का कुछ होता था। तो आप ये समझ लीजिए कि जो Epic Theatre है वो कनेक्टेड थे पॉलिटिक्स से, उस टाइम की जो पॉलिटिक्स थी, ठीक है। अब Epic Theatre इसको नाम क्यों पड़ा है, इसमें क्या होता था कि सबसे पहले तो इसमें आपको मैं एक इफेक्ट बताता हूं, Verfremdungseffekt, V E R F R E M D U N G E F E double F K T या फिर कुछ ऐसा है, है ना। इसकी मैं एक बार स्पेलिंग कंफर्म कर लेता हूँ। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ये आपको ध्यान रखना ही रखना है ना। इसकी स्पेलिंग है डंग्स इफेक्ट, हाँ ठीक है, E double F E K T, ठीक है, यहाँ पे ई है, वैसे ये जर्मन की भाषा में है। अब इसकी ट्रांसलेशन क्या है? इसकी ट्रांसलेशन है एस्ट्रेंजमेंट इफेक्ट, एस्ट्रेंजमेंट इफेक्ट या फिर एस्ट्रेंजमेंट इफेक्ट या फिर एलिनेशन, एलिनेशन इफेक्ट या फिर एस्ट्रेंजमेंट इफेक्ट। अब ये जो, ये जो टर्म है, हालांकि कॉइन ये किसी और ने की है, लेकिन इसको पॉपुलराइज किसने किया? Bertolt Brecht, B E R T O L T B R E C H T. Bertolt Brecht का बहुत बड़ा नाम है Epic Theatre में। Epic Theatre का जहां भी नाम आएगा बर्टोल्ट ब्रेख्त का नाम आएगा ही आएगा, ये बात आपने ध्यान रखनी है। ये बहुत बड़ा जो इसमें नाम है। अभी दो तीन नाम और भी है, दो तीन लो-, लोग और भी है जो एसोसिएटेड है Epic Theatre से, लेकिन बर्टोल्ट ब्रेख्त आपको याद रखना है, ठीक है। अब बर्टोल्ट ब्रेख्त ने ये जो कंसेप्ट था वर्फ्रेमडंग्स इफेक्ट या फिर एस्ट्रेंजमेंट इफेक्ट या फिर आप इसे एलिनेशन इफेक्ट भी कह सकते हैं, इसको इसने पॉपुलराइज किया। अब ये लोग क्या करते थे, मान लो एक प्ले हो रहा है, उसमें क्या होगा कि एक बंदा जो है वो कई तरह के कैरेक्टर्स का रोल करेगा, ठीक है। अभी उसने कुछ रोल कर दिया, अभी उसने कुछ और रोल कर दिया, फिर वो क्या करता था कि वो फिर एकदम से ऑडियंस से बात करने लग जाएंगे, ठीक है। मतलब कि इन प्लेज में, Epic Theatre में जो प्लेज होते थे, इसमें ये नहीं दिखाया जाता था कि ये कोई प्ले हो रहा है, बल्कि ऑडियंस को ये एहसास दिलाया जाता, एहसास दिलाया जाता था कि ये एक जो प्ले हो रहा है, मतलब उनको ये एहसास दिलाया जाता था कि हाँ आप ऑडियंस हो। इसका अपोजिट होता है Dramatic Theatre, जो कि एरिस्टोटेलियन जो थिएटर आप उसे कह सकते हो। तो उसमें क्या होता था कि ऑडियंस को इतना कनेक्ट कर दिया जाता था कि उनको एहसास नहीं होता था कि हम कोई ड्रामा देख रहे हैं। वो ये सोचते थे कि हाँ हम इन कैरेक्टर में से ही कोई एक है। लेकिन इन प्लेज में ये एहसास दिलाया जाता था ऑडियंस को कि ये सिर्फ एक प्ले चल रहा है और इसमें जो कुछ भी आर्ग्यूमेंट्स हो रही है वो आपको सुननी है, समझनी है। अब इसमें क्या होता था कि फोर्थ वॉल को ब्रेक किया जाता था। अब ये फोर्थ वॉल क्या है? अब देखो, जब कोई प्ले हो रहा होता है स्टेज पे तो तीन दीवारें होती हैं, है ना, एक बैक साइड में होती है और दो साइड में होती है। अब जो चौथी वॉल होती है, देखो ये थिएटर है, ठीक है, एक दीवार ये हो गई, एक ये हो गई, एक बैक साइड हो गई, ठीक है, तीन दीवारें। अब इसे सामने वाली दीवार है, वैसे तो जो ये प्ले यहाँ पे जो कैरेक्टर्स है जो यहाँ एक्टिंग कर रहे हैं उनके लिए चार दीवार है। वो ये सोचकर एक्टिंग करते हैं कि हम कहीं और है जहां पे, जहां का ये सीन प्रेजेंट कर रहे हैं, ये ये इमेजिन करते हैं कि हम वहीं हैं, और हम ऑडियंस भी यही समझते हैं कि हाँ अगर ये मैकबेथ है तो ये महल है, ये महल का कोई कमरा है, ठीक है। लेकिन Epic Theatre में क्या था कि ये जो फोर्थ वॉल थी, जिसको हम वॉल समझते थे लेकिन हम उसे देख रहे हैं, लेकिन हम यही समझते थे कि ये दीवार है और ये एक बंद कमरे के अंदर कहीं एक्शन चल रहा है, तो इस वॉल को ब्रेक कर दिया जाता था। क्योंकि क्या होता था कि बीच में कोई भी कैरेक्टर जैसे कोई रोल अदा कर रहा है तो एकदम से वो ऑडियंस से बात करना शुरू हो जाता था, ठीक है। फिर ऑडियंस के व्यूज उस पर लिए जाते थे। इसमें क्या होता था, कई बार बहुत सारी लाइट्स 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 का प्रयोग किया जाता था, बहुत सारी लाइट, जिससे कि सारे पूरे थिएटर में लाइट ही लाइट हो जाए और ऑडियंस को पता लगे कि हाँ हम कहीं एक थिएटर में बैठे हैं और हम कोई प्ले देख रहे हैं, ठीक है। इसमें मतलब कि सोशल कमेंट्री होती थी, आर्ग्यूमेंट्स होती थी, जो कुछ भी उस टाइम पॉलिटिक्स है या फिर कुछ भी कंटेम्प्रेरी सोसाइटी में कुछ भी चल रहा है, कैरेक्टर्स जो है वो इंटरेक्शन करते थे ऑडियंस से, मतलब कि इसमें बहुत सारी चीज़ें अलग थी। इसमें बहुत सारे प्रॉप्स यूज होते थे, जैसा कि आप डांस में देखते हो, रियलिटी शो आप देखते हो कोई डांस का, तो उसमें आप देखते हो कि बहुत सारे प्रॉप्स यूज होते हैं, कहीं सीढ़ी यूज हो रही है, कहीं रस्सी यूज हो रही है, कहीं कुछ यूज हो रहा है, कहीं कुछ यूज हो रहा है। तो इस Epic Theatre में इस टाइप की चीज़ें यूज होती थी, या फिर बहुत सारी लाइट यूज हो रही है, है ना, या फिर बहुत सारे अलग अलग इक्विपमेंट यूज हो रहे हैं, अलग अलग टेक्निक यूज हो रही है, ठीक है। अब टेक्निक से याद आया कि इसमें Non linear narrative technique use होती है, ठीक है। एक होती है लीनियर, एक होती है नॉन लीनियर, ठीक है। मैं दोनों चीजें समझाता हूं आपको। अब लीनियर में क्या होता है कि स्टार्टिंग से एंड तक, जैसा कि प्लॉट है एक, ठीक है, स्टार्टिंग में कोई चीज स्टार्ट हुई, बीच में क्लाइमेक्स आया, फिर डिनोमा आया, सब कुछ खत्म हो गया और आपको पता है कि इसके बाद ये वाला इवेंट होने वाला है, वो तो हो गई आपकी लीनियर नैरेटिव। अब Non linear narrative होती है जिसमें कोई सिर पैर ही नहीं है, ठीक है। थोड़ी देर में आप कुछ कह रहे हो, थोड़ी देर में कुछ कह रहे हो, एक कैरेक्टर है वो अभी कुछ रोल कर रहा है, थोड़ी देर में कुछ रोल कर रहा है, थोड़ी देर में ऑडियंस से बात करने लग जाएगा, ये सारी चीजें, ठीक है। तो उसे कहा गया Estrangement Effect, Alienation, मतलब कि कुछ हट के एलिनेट कर दिया उस चीज को, ठीक है, जो कि एक ट्रेडिशन है उससे बिल्कुल हट के, Estrangement Effect, ठीक है। तो उससे ये नाम आया Estrangement Effect. तो जो Epic Theatre था वो Non linear narrative पे चलता था, और जो Dramatic Theatre है, ड्रामेटिक जो इसका अपोजिट है Dramatic Theatre, जो कि एक ट्रेडिशनल जो एक थिएटर होता है ना, Dramatic Theatre चलता है लीनियर नैरेटिव पे और Epic Theatre चलता था Non linear narrative पे, ये फर्क था इसमें। अब इसमें क्या था कि जो ये एटीट्यूड है, जो एक कैरेक्टर का या फिर उस एक्टर का जो एक एटीट्यूड है प्लस उसका फिजिकल अपीयरेंस है जिसका वो रोल निभा रहा है, उसको Bertolt Brecht ने एक नाम दिया Gestus, G E S T U S, Gestus, मतलब कि उसने कपड़े पहने हैं दूसरे कैरेक्टर के जो वो रोल कर रहा है, लेकिन बीच में उसका अपना खुद का एक एटीट्यूड भी वहां है, कोई भी आर्ग्यूमेंट है वो वहां हो रही है, ठीक है। तो उन, उन दोनों चीज का जो मिक्सचर है उसको Gestus कहा, किसने? Bertolt Brecht ने। अब धीरे धीरे क्या हुआ कि Epic Theatre तो चलो नाम पड़ गया, उसके बाद क्या हुआ कि Bertolt Brecht ने इसको एक दूसरे नाम से पुकारा, वो नाम था डायलेक्टिक Theatre. हो सकता है कहीं कहीं आपको क्वेश्चन आ जाए कि Epic Theatre का नाम बदलकर क्या रख दिया था, तो वो था Dialectic Theatre. ठीक है, इतनी सी बात याद रहेगी। Epic Theatre, हो सकता है स्टार्टिंग में आप थोड़े से कंफ्यूज हुए हो कि मैं क्या समझा रहा हूं, लेकिन अब मुझे विश्वास है कि आप समझ गए होंगे कि Epic Theatre क्या चीज़ है, जिसमें तरह तरह के इक्विपमेंट्स यूज होते हैं, जिसमें कैरेक्टर्स जो है ऑडियंस से इंटरेक्शन करती है और बहुत सारे उसमें प्रॉप्स यूज होते हैं, उसमें एक डिस्टेंस नहीं होता है, ऑडियंस को ये एहसास दिलाया जाता है कि हाँ आप ऑडियंस हो और यहाँ प्ले चल रहा है, आप उस कैरेक्टर का हिस्सा नहीं हो, आप उस प्ले का, उस स्टोरी का हिस्सा नहीं हो, आपका कोई कथारसिस नहीं होने वाला है और आपको जो पॉलिटिक्स है उस टाइम की उस चीज़ से अवगत कराया जाता है। कोई भी आर्ग्यूमेंट है, कोई डिस्कशन है, उसके थ्रू वो हो रही है। बहुत सारी उसमें बहुत सारी मिक्सचर था, बहुत सारी इक्विपमेंट्स यूज होते, इसीलिए उसका नाम Epic Theatre पड़ा, क्योंकि वो थिएटर अपने आप में एक एपिक था। ठीक है, तो ये सब। अब मैं आपको बताता हूँ तीन चार लोगों के नाम जो इससे एसोसिएटेड हैं। ठीक है, और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने आपको नहीं बताई वो मैं अब बताऊंगा आपको। वो बात ये है कि Epic Theatre जो टर्म है इसको कॉइन किसने किया, तो Bertolt Brecht ने इसे कॉइन नहीं किया है। ठीक है, आप बस ये समझिए कि Bertolt Brecht का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है इसमें Epic Theatre में, लेकिन कॉइन किसने किया है? <coughs> Erwin Piscator, E R W I N Piscator, P I S C A T O R. Erwin Piscator था, उसने कॉइन की है टर्म Epic Theatre, लेकिन पॉपुलराइज आगे ब्रेख्त ने जाकर की। ठीक है, तो ये याद रखना है, who coined the term Epic Theatre, Erwin Piscator. ठीक है, अब मैं आपको दो नाम इसमें और बताता हूं जिनका इसमें नाम आता है, वो है व्लादिमीर, ये आपने याद रखना है, ऑप्शन में आता है, चार ऑप्शन होंगे उसमें से बोलेंगे कि दो को पिक करो जो Epic Theatre से एसोसिएटेड थे। ठीक है, Vladimir Mayakovsky, Mayakovsky, ठीक है, एक है Vsevolod, V S E V O L D, Vsevolod Meyerhold, M E Y E R H O L D, ठीक है, Mayakovsky, M A Y A K O V S K Y, Meyerhold, ठीक है, तो ये तीन लोग हो गए, Erwin Piscator, Vladimir Mayakovsky, Vsevolod Meyerhold, और उसके बाद आपको Bertolt Brecht तो आपको पता ही है, फिर भी मैं लिख देता हूँ। इन चार लोगों को तो आपने भूलना ही नहीं है। ठीक है, ये चार लोग Epic Theatre में बहुत बड़ा नाम इन चार लोगों का, ये आपको एक क्वेश्चन देगा ही देगा सही करके, ठीक है, अगर आप इसको अच्छे से याद करते हो। ठीक है, Epic Theatre. अब मैं आपको बताता हूँ तीन चार वर्क्स, वो Bertolt Brecht के वर्क्स है, इसी बहाने आपको Bertolt Brecht के वर्क्स भी याद हो जाएंगे और साथ में आपको एग्जाम्पल भी मिल जाएगा Epic Theatre का। हो सकता है ऑप्शन में ये आ जाए, चार तीन चार वर्क्स के नाम आ जाए और उसमें से आपको चूज करने के लिए कहा जाए कि Epic Theatre का एग्जाम्पल इनमें से कौन सा है। ठीक है, तो वो चार वर्क्स मैं आपको बता देता हूँ।
हम्म। सबसे पहला है Mother Courage, M O T H E R Courage, C O U R A G, Mother Courage and her children, and her children, ठीक है। ये आया है 1939 में, किसका है? Bertolt Brecht का, ठीक है। The life of Galileo, the life of Galileo, ये कब आया है? 1939 में ही आया है ये भी, ठीक है। फिर आता है आपका next work the good person of Setzuan, the good person of Setzuan, S E T Z U A N, 1942, ठीक है। लास्ट है the Caucasian, C A U C A S I A N, Caucasian है इसकी प्रोनाउंसिएशन, ठीक है। Chalk circle, C H A L K circle, ये कब आया है? इसकी डेट नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपने डेट इसकी चेक कर लेना, ठीक है। तो ये जो वर्क्स है Mother Courage and her children, the life of Galileo, the good person of Setzuan, the Caucasian chalk circle, तो ये चार वर्क्स है Bertolt Brecht के जो आपने याद रख लेने हैं कि Epic Theatre का एग्जाम्पल है, ठीक है। Bertolt Brecht और वो चार लोगों का नाम, नाम याद रखना है, जर्मनी से रिलेटेड था ये याद रखना है, पॉलिटिकल इसमें जो प्लेस थे वो होते थे, और एपिक का मतलब मैंने आपको समझा दिया, Dramatic Theatre और Epic Theatre में फ़र्क भी समझा दिया, लीनियर नैरेटिव और Non linear narrative भी मैंने आपको दोनों चीज़ें समझा दी। और अब ये सारी चीज़ इसमें से एक क्वेश्चन पक्का आएगा आपको, इस बार नहीं तो अगली बार, पर कभी भी आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। तो आज के लेक्चर में इतना ही। आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो Dana Multitasker, और मेरे बाकी लेक्चर्स को आप चेक कर सकते हो प्लेलिस्ट में जाके, चैनल के अबाउट सेक्शन में जाके मेरे बारे में पढ़ सकते हो। और तब तक के लिए thank you, अपनी लाइफ को एंजॉय कीजिए और NET JRF निकालो। बाय।